नमस्कार मित्रणों तुम्हा सर्वान्च स्वागत आहे बायोलोजी वर्ड या माझा यूट्यूब चैनल मदे जिते आपन प्रिवेस येर क्वेस्चन्स टॉपिक वाई स्टडी करतो है आत्ता परेंता आपन सर्कुलेशन आणी एक्सक्रीशन या दौन टॉपिक चे प्रि स्ट्रूजन आप सेकंड पोलार बाडी फ्रम एक अकर्स ये चामते जर आपन पाहिला तो चार आप्शन आप लेल दी लेला है फर्स्ट ऑप्शन इस साइमल्टेनेसली वीद फर्स्ट लिवेज सेकंड इस अप्टर एंट्रे अप स्पर्म बर्ड भीफोर जी अनी फोर्थ ऑप्शन है तो मंझे भी फोर एंट्रे अप स्पर्म इंटू हम नीट टूथाओजन नाइन अनी 1993 में यह क्वेशन विचार लेला है रिपीट जा लेला है इधी जर आपन पाहिलो तो रहे आप लेला जे स्ट्रुक्चर दिशते ते मंझे सेकंडरी उसाइड अनी फिमेल चाही ते जर बर बर हेज स्ट्रुक्चर आज ते स्पर्मा आए है प्लड मेल गमेट आनी फिमेल गमेट अपलेल दिशता है तानी जाम अधी फर्टिलाइजाशन जाले नंतर डिपलाइड जाएगोट तायर होता हूं महें चाम दे मियोसी सेकंड इस सेकंडरी अजनम पातुर दोाही तो डिबवनकं भींषोना अल इस सेकंडरोशन नुट्यशा तानी जाए डुश अ्यां जphem साली बिल्लाइज करेंस गरेंसाप्रट भ्लाइड जाहतों महें तानी अवर्य जांत पास्तायर में इस दिचाहरब गमेंसा इस स्पर्म जय तो आप लहां ओहम इच्छा जो नुकलियस आये तो आणि स्पर्म चैन नुकलियस दोनी एक तरे फ्यूज होता ता आणि तेच्छा पसंड डिपलाइड जाय गोट तायर जाले ले दिसते तेला पन गान तो फर्टिलाइजेशन असमन्तो मोग ये सेकंड पोलार बोडी जाये दि कदी भाहर पड़ते रहे जा एंसर आये अप्शन नुमबर बी आफ्टर एंट्री आप स्पर्म बड़ विफोर धी फर्टिलाइजेशन मन्तो Q2. Select the correct sequence for transport of sperm cell in male reproductive system इध्या प्लेला sperm cell कशा प्रकरेट रांसपोर्ट होता तेशा pathways जो आहे तो आपने ले ले जाये चार ओप्शन आप्लेल दिलेलाए आप्शन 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 आप् पेडिदाइमिस, इंगुनल, कैनल, और युरेत्रा थाज़ा क्वेश्चन आए तो नीट 2019 मदे विचार लगे लेला है आणि या प्रश्णाचा एक्स्प्लेनेशन जरापन पाहिला तर इत्या अपने एक डाइगराम पाहिली तर अपले लगेज लगेज लग्षा दिल तर इत्याच एले सहे लोगेज लोचिटूटनाल सेक्षण आए आता हमनेच मदे जरापन पाहिला तर यह टेस्टीज मदे अपलेला है फोलडग दिसता है तहेय अपलेला यह लगेज अपनेफरस ट्यूब्स प्रेजंट असेला धीसता है और सेमीनि फेरस ट्यूब्स अं मंझे सेमिनिफेरस टुबिल्स नंतर स्पर्म जायते कुटेतात रेट्री टेस्टीज मदेतात और इतेचा नंतर रेट्री टेस्टीज मदून इते अपलेला या पोर्शन लासा हे स्मॉल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जा दिसते तेला आपन कायम होंतो इतीस क्वाडाज व कर्पस अपिड्ट द्यामीस अनि क्यापीड्ट एपिड्ट एपिड्ड्ः मैस हा जुवरच पोर्शन आतेला आपन क्यापीड्ट ड्यूब आ पनौिड्ट ने सेमीड Labour Party मिन सेम्नों इताक स्पर्मानी द Midwest में टेते अपिड्य स्पर्मानी देकुते जातातम रहाद क्व बेटस अश्या प्रकार्चा तमचा पात्विया अपलेला असलेला दिसुने तो त्या मुझे जर आपन पाहिला तर ओप्शन नंबर C is the right answer of this question त्यान अंतर next question आहे तो मंझे question नंबर 3 No new follicles develop in the luteal phase of the menstrual cycle because अता हाज जो question आहे तो menstrual cycle ची सम्मंधी तसलेला प्लेला दिस्तो इते options रापन पाहिले तर काया हे तर follicle do not remain in ovary after ovulation त्यान अंतर second option आहे तो मंझे FSH level are high in the luteal phase त्यास बरबर third option आहे तो मंझे LH level are high in the luteal phase और fourth option आहे तो मंझे both FSH and LH level are low in the luteal phase निट ओडिसा मदे 2019 मदे हाग question विचारला गेलेला आहे तर आहे तीजर आपन पाहिला तर काय विचारला ये तर no new follicle development in the luteal phase menstrual cycle चे luteal phase मदे कोन तेही follicles तायर होत नाहे तर कारण काय आता ही ते आपन ये डाइगराम मदे बगू शक्तो ये जे डाइगराम मदे संपूर्ण आपलेला menstrual cycle जाहे ती लगेस तेचा overview करता है तो लगेस पहाता है ते आता ही ते जर पाहिला आपन तर वेगविगले फेजेस अपलेला दिस्ता है आनि लूटील फेज पहाता ही ते लूटील फेज आए और फॉलीकुलर फेज मंदे काय उता ही प्रत्यक मन्त लाइक फॉलीकल जाहे ते डेवलप होता सता अपलेला दिस्ता ही ते डेवल्पमेंटल स्टेजस तेस बड़वर इते आपन जर पाहिला तर अपलेला हार्मोंची ल स्टिमिलेटिंग हर्मोना नी यह चा मुण काय होतास तात फॉलिकल ची डेवलपमेंट होतास ते पन लुटियल फेज मदे जरा पन पाहिला तर त्या वेला ओवुलिशन जाले लास्तो ओहम जो आहे तो ग्राफियन फॉलिकल मदुन बहर आले लास्तो आणि त्या चा मुण स अले ज करने से ती पलासेंटा कुण सी क्नी हर्मोन सिक्रेटेर करतो होतास अचरी चाहर स्क्राफियन फेजन नहिए अश्या प्याला चार ओप्शन दिले लिया है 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 अश्या प्याला चार ओप्याला चार ओप्शन दिले लिया है अश्या प्याला चार ओप्याला चार ओप्शन दिले लिया है अश्या प्याला चार चार ओइसी सबस्पर्मधी लिया है saad अश्या प्याँ दिले लियाल कांथ टार ओप्याला चार ओट चार ओप्याला चार्ली सेल्फचता हाई तक्तमेल रिलीज होते हैं यही सम Natomiast सेमिने सवेड़ होता है। लिखेन लु्हां सोल नेंगोय करसे होते हैं सब्सक्राइरे रिलीेस्सा सतोता हुता है tą खाण हम्हाचा के टोुट है टो आके स्वेने कारमयेशना है को सब्सक्राइनो विंत त्यान अंतर question number 6 जो आहे तो मंजे the amnion of mammalian embryo is derived from अता amnion जो आहे mammalian embryo चा तो कुंत्या जे पस्टून लेरस पस्टून तायर हो तो अश्रप्रकाचा question आहे question number 6 मही तेजर पाहिला पंतर अपलेला चार ओप्शन दिस्ताए ectoderm and mesoderm b is endoderm and mesoderm c is mesoderm and tropoblast d option is ectoderm and endoderm निट 2018 मदे हासुदा question आपलेला विचरला गे लेला दिस्तोई आता ही तेजर आपन पाहिला तर amnion is the amnion काई तर it is the it is a membrane forming a fluid filled cavity that includes the embryo embryo जेचा मदे अस्तोशी fluid filled cavity आए तेला आपन काई मतले it is called as amnion providing the cushion against the mechanical injury असला महत्वाचा कामे है amnion चास लेला पलेल दिस्ता amnion जाए तो कशा पासुदार जालेला तो tectoderm and mesoderm निट चा मोरे तेजर आप्शन जाए first option is the right answer of this question question number 7 is match the items given in the column first with those in column second and select the correct option given below आप्शन दिलेला हाँ question दिलेला अधा है चामा दिजर आपन पाहिला तो menstrual cycle शी अप्लेला सम्मांदी था question अस्ते ला इस्तो इते अप्लेल दोन column देलेले ताने अप्लेल तेक मेका जे match कराया चेत निट 2018 में देहा question विचे लेला है इते जर पाहिला प्लेली फेज दिलेले आहीति मझे proliferative phase अथा proliferative phase अर असे call as follicular phase अजिला हां फोलीकिलर phase समन्तो की है phase में देहा होता अंतर endometrium ची level जास्ते थी थीख होतास्तो endometrium तैस बरोबर ओर ही अल्सो prepare for egg release का नेसिटी prepare होतास्तो आणि 6-14 day ची आसले आपनेला दिश्elा अर्षड प्राखरी फॉलिकोलर फेज भी कौलड आता परहिते theo स्यवार्य पंधरेंके गजना क किला न राड़िन थाशा सब्सक्री न गाम आपना लुटेल फेज पर नियुटेटर इसे अंधि अंधि अधिया पर नेक्स आए ते मैंजे मेंस्ट्रुेशन ना मेंस्ट्रुेशन जी आहे फेज 3-8 डेज आते अपना लादिश्थे ते श्बुरुबर रोबर ही मेंस्ट्रेशन मा देकाई होता ते ब्रेकडाउन आफ ब्लड अस्तों आशाप्रा करें इते जरा पहिलेदर ऑप्शन नमबर सीज द राइट आइंसर अप दिस क्वेश्चन त्यान दर क्वेश्चन नमबर एट इस क्यापैसिटीशन अकर इन अथा क्यापैसिटीशन एचार ऑप्शन दिले निट 2017 मदे हाग विचार लागे लेला यह मतर पहिलेदर फॉस्ट आए तो मगें इपीड़ाइमीस वस्ट डेफरंस तैस्ट बरबर थर्ड आयते मजे फीमेल रिप्राड़क्त व्ट्रैक आनी फॉर्थ आएटे प्रेटेटेस्टेस्टेस्टेस्ट्स पर्म मदे खुठेत आशा प्रकर जाग वेश्चन आए न मुझे एगला फर्टिलाइज करने शी अबिलिटी नियर्मान होना त्यालास आपन कायों दो इटी स्क्वाड आज कैपैसिटेशन असे मांतले जाता मही कैपैसिटेशन जायते नकी कुटता होता तर् डस्पर्म इन दा फिमिल रिप्रोड़ुक्ति रेक के वा जनाटल ट्रैक और मेड़़ कैपैबल फर फर्तिलाइजिंग द्याव जाता त्यावला थे ज़ेंज वेले इसे कपापिलिटी थ आपने ला स्जआ स्ट्रॉक्चर मही आई ज सक्यारा टो टो टख्रौम गरें ह्याâte करता। आणि तेचा मोण क्यापसिटीशन कुटे या करो तो तर फिमेल रिप्रोडुक्टिव ट्रैक मद या करो तो इट इस दर राइट एंसर अब दिस क्वेस्टन तर ग्वेस्टन नमबर नाइन इस मैच दो कॉलम फॉस्ट विद कॉलम सेकेंड और सिलेट दो करेक्ट ओप्शन युजिंग दो कोडस गिवन फिलो एता इस दो कॉलम पहला पंतर पहला आए स्ट्मेंट मोंस पीष अंतर मोंस पीष या है मोंस पीष मंजे का है तर फिमेल एक्स्टरनल जनाइट्रल या मधे आपन मोंस पीष है शुकत स्तो तर भरव नेक्स आहे ते मजे एंट्रम अता ऐन्टरम एन्टरम ज्याहे तचा अपलिल ऐन्टरम ग्रλέघ्विण फाल एSiड़ीकल ग्राफियन फाळिकल में जे काव faithful फालिकल अपन्ट है तच लोग्याम पाँलत ना मनतो assessing आप्लिकल ठोप। , ट्रोपो एक्तोडर्म में जे कअ तडे। हनोँ तर फॉर्मशन जा एंब्रियो फॉर्मेशन एंब्रीयो फॉर्मेशन आउटर लेयर जा हनोँ प्रोपोएक्टरण मसमन्तो प्रोपोएक्टरण इस देसेल्स और एक्स्ट्रा एंब्रियोनिक टीशू दे दू नौट बिकम पार्ट आप फिटस बड्ड डू बिकम अ सपोर्टिंग स्ट्रक्चर सब्सक्राइब काम करता सथा सच अज दप्लासेंटा अंड मेंब्रेन त्यास बड़ अबर निक्स्ट आयते मंजे निबनकन निबनकन जायते कुट आस्ता रापन स्पर्म चे स्ट्रक्चर मदे हे स्ट्रक्चर निबनकन सबकतो इड़िज दम दा मैटोकंड्रील फार्मेशन इन दस पर्म सम अब दा इनसेट सचे ज़्रोस फिला मदे वागेरे छाए ड्रोस फिले चाइश पर्म मात में अपलेला है निबनकन ऊगरे बागाला में तो कि माइट्र कोंड्रेज यते अस्तों कि तेहाफ पार्ट अपलेला अस्तेला इस्टी आमड़ स्पर्म इस्दम राइट पेरिंग आप निबनकन तो महें चामते बाद आप्शन यह आ तो पाइलेल आहे हैं जा हर्मोस है थे चीजी एच्पी यल इस्टोजन और नी प्रोजस्टेरों यह कुटे तैर होता तर आप्शन नमबर बी इस दराइड अश्ट अब इसक्वेशन मगश्चेज आपन बगीत लेगे प्लासें टाज आहे तो प्रेगनंसी चे वेडेला पिटास वाडी मधे एक्ष reason कारना सकाम करत स्तो त्या जबो अबर बिएग बगडे हर्मोन सीक्रेट करत स्तो इट अद्ध्ध्ट 17 सीच अबन अभणी शन्नात फ्लासेंटा इस्ट गूत अब्ग्ते अन्ब क्वेशन हमगेजे छा नमर्ब संभ से प्वेशन थूत्या थेलेमज सिक्रेट करता स्थो। अनि हाँ है थेलेमजू आही तो जियन आरेज ला सिक्रेट के लाएं तर जियन आरेज चार ओल काई दिस्टाप लेला तर इट श्टिमिलेट दा आंटिरियर लोब ओफ स्विफ्टरी ग्रेंडि ही कए करतेंस अनिलेट कई चल्दरोल ओंदेसार काम पमनशती है आप दूस्रा ये हार्मन आहेते, मैं जे FSH की जे पित्रग लान्ट सीघर्ट करते है, FSH मने फॉलिकुलार स्टिमिलेटिंग हार्मन के जा हैते, इट एक्टावं अंधी इट स्टिमिलेट धा फॉर्मेशन नाम इस्ट्रोजन इस्ट्रोजें। चा। तते स्टिमिलेट करत त्यास बरबर इस्टोजेन ची फोर्मेशन होता इच्ट स्टिमिलेट दो ग्रोथ आप ओर एन फोलीकल ये फ्सेच कि मोँआ फोलीकल स्टिमिलेटिंग हर्मोन मुञे काय ओता ओर अज आप्राकर्शिवीदों महत्वाचे हर्मोन प्रिट्र ग्लांड विद्धेहलप ओप कौरिनल ट्रोपिन रिलीजिंग हर्मोन स्मुडे काय करता स्ते रिलीज करता स्ते आथा काय होता तर राइजिंग लेवल आप प्रोजेस्टेरोन आड इस्ट्रोजन इनिबिट द रिलीज ओप जी अनर्याच माज हैची लेवल जर बलड मदे जर वाड प्रोजेस्टेरोन आप उपस काशा ची लेवल कमी है थे फ्सच अनी लेवल अपनेले थे कमी जाले लेवल दिशते आणि तेचा मूडे अप्शन नंबर सी इस द राइट आइस्टेरोन इस्ट्रोजन आड प्रोजेस्टेरोन Q12. Fertilization in human is practically feasible only if Q12. Fertilization in human is practically feasible only if Q12. Fertilization है नक्की कुठे होता आच आप राकर जा क्वेश्चन आए Q12. अपन पाहला थे चारह option आप लेवल दिले ले आएथ Q12. First option is the ohum and sperm are transported simultaneously to ampullary-ishtemic junction of the cervix Q12. Option B Q12. The sperm are transported into cervix within 48 hours of release of ohum Q12. The sperm are transported into vagina just after the release of ohum in fallopian tube Q12. Next, the ohum and sperm are transported simultaneously to ampullary-ishtemic junction of the fallopian tube Q12. Fertilization है आपन पाहला तो Q12. Fertilization मन्जे काय तर Q12. Fusion of haploid male gamet and female gamet to form the diploids Q12. Fertilization Q12. Fertilization जाहे ते नक्की कुठे होता तर Q12. Fallopian tube मदे होता Q12. Female reproductive system अपलेला महीती चाहे Q12. Female reproductive system मदे Q12. Fallopian tube Q12. Fertilization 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 है में तो इस कॉड़ ऐस इस्थमस त्यास बर्वर हां मिडल जो पोर्शन है दाट आर कॉड़ आज एम्फिला रेजन आज आज इन फंडिबिलम अशा है तीन रेजन सस्ता त्या पैकी इजर आपन पाहिले तर नक्की फर्टिलाजेशन जे आहे ते कुट होता तर आम्फिला इस्थमिक जंक्शन जे ठीकाने अपलेला काईज आलेल दिस्था तो फर्टिलाजेशन है जालेला दिस उने तर इस दा एक्जेक्ट पूजिशन आप दी फर्टिलाजेशन त्यामण आप्शन नम्बर डिकी इस दा राइट आंसर अप दिस क्वेशन दो ओमान स्पर्वार ट्रांस्पोर्टेट साइमल्टेनेसली तो एम्पिलर इस्थमिक जंक्शन अप दी फॉलोपीन ट्यूब क्यान अंतर क्वेशन नम्बर थर्ड जो आहे थर्टीन जो आहे तो मंजे सिलेक्ट इनकरेक्ट स्टेट्मेंट आपलेला इतो उल्खाइच आही पहले जे स्टेट आता हे का रौंगा है तर LH and FSH decrease the gradually during the Follicular gases आपलेला इते सांगीतेल है तर इतर अपलेल नक्या काई रिलिट्स इथा ओरी मदे एक जो आहे तो डेवलप होने जी प्रोसेस है फेज मदे होता स्ते है अनि तेचा मुझा पहले जी स्टेट्मेंट आहे तेचा मुझा अपलेला रॉंग दिस तो है अनि तेचा मुझा अप्शन नमबर A is the right answer of this question तेचा मुझा अप्शन नमबर A is the right answer of this question तेचा मुझा अनि तर question नमबर 14 जो आहे तो मझे identify the correct statement on inhibin ता inhibin जाहे तेचा स्टेट्मेंट आहे अनि तेचे सम्मदित आपलेला इचार स्टेट्मेंट देलेले तो कुंत स्टेट्मेंट है जातलग करेक्ट आहे तेचा अपलेला बगायचा आहे पहिला जे स्टेट्मेंट आहे तेका है तर इट प्रोड्यूस बाइ ग्रानिलोसा सेल इन ओहरी और इनिबिट दे सेक्रेशन आप लेच तेच वरवर सेकंड जे स्टेट्मेंट आहे ते मंझे इस प्रोड्यूस बाइन और सेल इन टेस्टीज आए और इनिबिट दे सेक्रेशन आप लेच ते अच्छा प्रकाची चार स्टेट्मेंट अपलेलाई ते लेले थ नता इनिबिन जा है क्यों मेल मजे पिती हाउ कि आपनना पमें परणिलोँ सराहनbrahim यह सर चा भी जीय संफके 10 mutीन हिट aikसरी करता है फ causal क्रेके 10 अश्या लां परणिल भेप दोगर्वीन इंदी Judy and inhibit the secretion of FSH question number 15 in human female meiosis second is not completed until female मदे meiosis second ये कदी परेंतों complete होत नही है option number 1st is uterine implantation 2nd is birth 3rd is puberty 4th is fertilization 2015 मदे हा question वी चरलागे लिला है अधा ही तीजर आपन पाहिला तर ohm is released from the ori ओरी फिमेल चा ओरी मदें ohm जोय तो release होतास तो आणि जावल release होतास तो त्या वेला तेला पन secondary oocyte असा मनतो the maturation of the secondary oocyte is completed in the mother's oviduct जे oviduct मदे fall up in tube मदे हैच maturation होतास तो after this sperm has entered in the secondary oocyte for the fertilization महेच जे नक की maturation जाएते कदी होता तर जावेला ओहम जो आहे ओहम चे श्ट्रक्टिर जरापन पाहिला ता चमदे अपलेला काय दिसते तर इथ polar body प्रेजेंट असते ले दिसते अनि polar body जाएते कदी meiosis second जाएते कदी होता तर जावेला sperm जाएते fertilization सट येतात sperm जावेला इते अटेच होतात sperm आत्म देतात तर जावेला second polar body जाएते तर रिलीज होते आनि मग तर जावेला काय होता तर completion of meiosis second and convert the secondary oocyte into fertilized oum और it is also called as zygote तर चमण option number 4 fertilization is the correct answer of this question करण fertilization जावेला होता तर जावेला मिवसे second जाएते complete जावेला पलेला जिसुनेत तर question number 16 जो आवेला which of the following layer in an entral follicle is acellular आता हीतम जर आपन पाईला तर कोंती state is acellular अस्तेतर correct हीता पलेला direct answer अस्तेतर जोना पहलुसेडा हाँ जो layer आहेतो कस अस्तो this layer in an entral follicle which of the following event is not associated with ovulation in human female जिती जर आपन पाईला तर चार option आपके लेला दिलेले आयता ovulation से संबंधि था question आये 2015 मदे भी चार लेला इता release of secondary use site मोग ovulation जाएला का होता secondary use site जाएते release होतासता ovulation जाएते कदी होता menstrual cycle नंतर जाएते आपके लेला ovulation जाएला जाएते आपके लेला secondary use site जाएतो release होतासतो त्या मोग option नंबर A जाएतो बरुबर आहे त्या बरुबर LH surge आपके लेला LH level जाएते आपके लेला female body में high level जाएते FSH high जाएते LH high जाएते कमी होत नहीं त्याजबर अबर full development of graphene follicle graphene follicle जी सुधा development full जाले लेशते आणि LH LH level ही increase होते sudden increase होते आणि LH level wide line अंतर में graphene follicle जाएते रप्चर होते आणि ओर ही में जाएतो बाहर पड़तो या प्रोसेस लापन it is called as ovulation option number C is the right answer of this question त्यामन अंतर next आएते question number 18 ectopic pregnancies are referred to as it is रपन पाहिल 4 option apply implantation of defective embryo in the uterus B जाएतो pregnancies is terminated due to hormonal imbalance C is option pregnancies with genetic abnormality and due options आएतो implantation of embryo at site other than uterus 2015 question which ectopic pregnancy ectopic pregnancy is the complication of pregnancy in which implantation of embryo takes place at the site other than uterus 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 जला ुएज टीक आराणी। याज बुरोबर फजाइनल ब्रेडिंग अशा प्रकार चे अप्लेला शिम्टम्स अशा एक्टोपिक प्रेग्नसीस मदे बागाला में ताथ आनि 90 परसेंट एक्टोपिक प्रेग्नसीस अकर्स इन दी फॉलोपें ट्यूब आनि तेच मुण जर आपन पाहिलो तरह राइचा राइट एंसर जाहे ते अप्शन दी इंप्लांटेशन आप एंब्रियो एड़ अड़ अधर दी यूटेरस त्यांतर क्वेश्चन नंबर 19 जो आहे तो मंजे वीच अप्द फॉलोइंग सेल्स दूरिंग गेमेटोजेनेसी इस नौर्मली डिपलाड नाथे डिपलाड लेड सेल्स एतल्य कोंते आस्ता ताशा प्रकर चा वेश्चन आहे तरह इते जर आपन बाइटलात्य स्पर्मेटोजों यापष्ण आहे तो मंजे सेकंडरी पोलार बाडी थर्ड अप्षण अए प्राइमरी पोलार बाडी आनि फोर्थ ओप्शन आई ते मजे स्पर्मेटिड अथा हाँ 2015 मदे क्वेश्चन विच आर लेला है अथा दिपलोइड सेल कोंते अस्ते हैतली दिवरिं गयामेटोजेनीस ते अपनले लेके सांगाई चे ते स्पर्मेटोगोनिया अजर आपन पहिटला तर इस अरद दिपलोइड सेल which mature into primary spermatocytes अनि तेज कशास तत्य तर 2NS तर 2G then they produce 2 haploid secondary spermatocyte meiosis first अनि तेज चमण अप्शन is the right answer of this question spermatogonia are the diploid तेज नम्मर के तर 2NS तो तेन अंतर question number 20 is capacitation refer to change in the अता capacitation मन्जे काई संगितले तर sperm मदे fertilization करने चीजी capacity असते ती निर्मन होन तेला आपन का मन्दोर इस क्वाड़ आज capacitation अनि ही capacitation जाहे तेको टो होता तर करी होता आशे 4 option अप्शन अप्छल दिले ले माँ पहला ज़ अप्शन आहे तो मन्जे ohum after fertilization that is बरवर sperm after fertilization third आहे sperm before fertilization आणि D जाहे तो मन्जे ohum before fertilization आता इता capacitation मदे ohum चा काई जम्मन देत नहीं ते अमण स्पर्म चे अप्छल दोन ही तो अप्शन असे ले जिस्तात पन हे before काप्टर हे अप्छल आम ही ते असना गर जी जाए आता capacitation ही काश साथे आवशे कसता तर अप्शन C is the correct answer of this question है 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 जा है तर घस्ट अवशे लेए माझेए नहीं एवन माझे ले वार बंचल आता जे हैं आता है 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 जाहा है करें आता है है